हेलो दोस्तों, जैसा कि आप ये स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये है Moduler box. सो इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ कि Moduler box कितने प्रकार के होते हैं और इन पे switch plate कौन सा होता है, और इसके अलावा कुछ और भी खास जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। सो वीडियो के आखिर तक बने रहें, क्योंकि इस वीडियो के बाद आपको के जो Moduler box का जो भी कन्फ्यूजन है, सारे डाउट दूर होने वाले हैं और आपको कुछ अच्छी जानकारियाँ मिलने वाली है। सो वीडियो के आखिर तक बने रहें। जैसा कि आप ये स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये है 2 module का G I concealed box और इसे 1 module का भी G I concealed box कहते हैं, यानी कि 1 module 2 module एक ही बॉक्स है, ठीक है। और इसको थ्री बाई थ्री का भी बॉक्स कहा जाता है, ठीक है। मैं आगे बताऊंगा कि साइज में और मॉड्यूलर दोनों याद रखना क्यों ज़रूरी है, तो वीडियो के आगे आपको मिलेगा ये बातें, ठीक है। और इस पे जो switch plate लगेगा, ये जो आप देख रहे हैं, ये है 1 module 1 gang, ठीक है, जो कि बीच में स्विच है ना। और ये वाला जो आप switch plate देख रहे हैं, ये है 2 module 2 gang. और ये वाला जो switch plate आप देख रहे हैं, ये है 2 module 1 gang. यहाँ पे गैंग से मुराद ये है कि कितने इसमें स्विच है, नंबर ऑफ स्विच, कितने पीस स्विच हैं। और इस स्विच की एक ख़ास मैं जानकारी मैं आपको दे दूं कि जो Moduler switch है ना, तो इसको फिट करने के लिए प्लेट में, switch plate में स्क्रू की ज़रूरत नहीं होती है, इसमें लॉक का सिस्टम होता है, ठीक है। और इसमें से अगर एक स्विच ख़राब हो गया तो आप एक स्विच निकाल के दूसरा स्विच लगा सकते हैं। और ये वाला जो आप बॉक्स देख रहे हैं, ये है 3 module का G I concealed box, ठीक है। इसे फोर बाई थ्री का भी बॉक्स कहा जाता है। और इस पे जो switch plate लगता है, जैसा कि आप ये स्क्रीन पे देख रहे हैं, इसमें एक 5 पिन सॉकेट और एक स्विच है, ठीक है। तो इसमें तो दो ही पीस हुआ ना, फिर ये 3 module कैसे? जैसे कि मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि ये जो सॉकेट है ना, ये 2 module का जगह लिया हुआ है, ठीक है। तो ये 2 module का सॉकेट है और एक, एक module का स्विच है, यानी कि 3 module हो गया ना। और ये जो आप switch plate देख रहे हैं, इसमें है 3 स्विचेज, ठीक है। वैसे, अ, 3 module के बॉक्स में नंबर ऑफ स्विच 3 आ सकते हैं। आपको मतलब एक काउंटिंग करने का आसान तरीका बता रहा हूँ। हाँ, अगर आप चौड़ा वाला, जैसे बड़ा वाला सॉकेट लगा रहे हैं तो, तो 2 module का जगह लेगा ना, ठीक है। तो ऐसे 3 module 3 स्विच नॉर्मली ऐसे आप लगा सकते हैं, ठीक है। और ये वाला जो आप switch plate देख रहे हैं, इसमें भी 3 स्विच है, बट ये 3 module का नहीं है, ठीक है। ये है 2 module का 3 gang, 2 module का 3 gang. देखिए इसमें भी 3 स्विच, 3 module वाला में, और 2 module वाला में भी 3 स्विच, लेकिन ये इसका नाम अलग है। ये देखिए, इसमें एक और आपको मैं बात बता दूं कि इसको, उम, पहचानने का सबसे आसान तरीका, ये जो switch plate है ना, तो ये आपको देखना है कि कितने Module के जी आई बॉक्स पे, जी आई जो Moduler box है उस पर फिट आएगा। इसको साइज़ के से भी आप देख सकते हैं, जैसे कि ये स्क्वायर में बना हुआ है तो इसका मतलब साफ साफ है कि ये दो Module के बॉक्स पे ये फिट आएगा। यानी कि switch plate में कितने स्विचेज हैं ये मायने नहीं रखता कि उससे मॉड्यूलर आप डिसाइड नहीं कर सकते। साइज़ क्या है उसका, यानी कि वो switch plate कितने आ, कौन से जी आई कंसील्ड बॉक्स पे फिट आएगा, कितने Module के बॉक्स पे फिट आएगा, इससे आप आ, पता लगा सकते हैं कि ये कितने Module का है। स्विच गिन के मत पता लगाइएगा, साइज़ के हिसाब से। जैसे ये तो स्क्वायर दिख रहा है ना, तो आप सीधी सीधी बात ये समझ सकते हैं कि ये थ्री बाई थ्री के बॉक्स पे फिट आएगा, यानी ये है दो Module का थ्री गैंग। और ये जो आप जी आई कंसील्ड बॉक्स देख रहे हैं, ये है 4 Module का जी आई कंसील्ड बॉक्स और इसे फाइव बाई थ्री का भी बॉक्स कहा जाता है, ठीक है। और इस पे जो switch plate लगेगा, ये वाला जो देख रहे हैं आप, एक रेगुलेटर, एक स्विच और एक सॉकेट। वैसे तो है ये तीन पीस, ठीक है, नंबर ऑफ तो तीन ही हुआ ना, लेकिन ये है 4 Module का। वो कैसे कि ये जो 5 पिन जो सॉकेट है ना, इसने दो Module का जगह कवर किया हुआ है, तो ये दो हो गया ना, दो Module का जगह कवर किया तो वो दो हो गया। ये एक स्विच हो गया, एक Module का जगह कवर किया हुआ है, और एक रेगुलेटर एक Module का, तो हो गया ना चार। हाँ, अगर यहाँ पे अगर टू पिन सॉकेट होता तो टू पिन सॉकेट जो आता है वो एक Module का जगह कवर करता है, तो वैसे में इसमें चार पीस हो सकते थे, लेकिन इसमें इस बोर्ड में तीन पीसेज हैं, लेकिन फिर भी ये चार Module का है क्योंकि सॉकेट ने दो Module का जगह लिया हुआ है, ठीक है। और ये वाला जो आप switch plate देख रहे हैं ये, तो इसमें भी आप देख सकते हैं चार स्विचेज है। वैसे मैं आपको एक बात बता दूं, नॉर्मली 4 Module के switch plate में आप चार स्विच लगा सकते हैं। अगर स्विच 1 Module वाला लगाएंगे ना तो चार स्विच लग सकता है। और ये जो आप, मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, इसमें भी है चार स्विच, तो चार स्विच है, लेकिन ये चार Module का नहीं है। चार स्विचेज तो है ना, लेकिन चार Module का नहीं है। आप ये देखिए मॉड्यूलर का डिसाइड कैसे होता है, जैसे मैं आपको अभी बता चुका हूँ कि ये कितने Module के बॉक्स पे फिट आएगा, उससे आप switch plate का Module डिसाइड कर सकते हैं। अब ये आप देख रहे हैं कि ये स्क्वायर में दिख रहा है, इनकी स्क्वायर बोले तो दो Module का बॉक्स स्क्वायर में आता है, ठीक है। और इसका साइज भी देख सकते हैं, यानी कि ये कितने Module के बॉक्स पे फिट आएगा ये switch plate उतना ही Module का है। तो ये दो Module के switch plate पे फिक्स्ड, सॉरी, ये दो Module के जीआई बॉक्स पे अगर फिट आ रहा है तो ये दो Module का है। लेकिन ये दो Module, इसको कहते हैं हम 2 module 4 gang, यानी कि गैंग बोले तो 4 स्विचेज है ना, तो 2 module का ये 4 गैंग वाला हो गया, ठीक है। तो इसको आप खास याद रखें, क्योंकि अगर आप इस, इसको याद रखेंगे तो आगे बहुत काम आने वाला है। और हाँ, जैसा कि आप ये स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये है 6 module का जी आई कंसील्ड बॉक्स, ठीक है। इसे एट बाई थ्री का भी बॉक्स कहा जाता है। ये एट बाई थ्री इंच में है। साइज याद रखना बहुत ज़रूरी है, साइज भी याद रखें और मॉड्यूलर भी याद रखें, ठीक है। और इस पर जो switch plate आपको बैठने वाला है वो ये है switch plate. वैसे आपको नॉर्मली मैं बता दूं कि 6 module के बॉक्स पे आप मैक्सिमम 6 स्विचेज लगा सकते हैं। वो जो प्लेट आता है ना, उसमें 6 स्विच का जगह दिया होता है, ठीक है। और ये जो आप प्लेट स्क्रीन पे है, इसमें है ए, 4 पीसेज लगे हुए हैं, 4 पीस, जैसे 2 सॉकेट और 2 स्विच। तो यहाँ पे मैं आपको बात बता दूँ कि ये जो सॉकेट है ना, ये 2 module का जगह कवर किया हुआ है, और ये स्विच 1 module और रेगुलेटर 1 module और ये सॉकेट 2 module, तो हो गया ना 6 module. तो ऐसे आप module काउंट कर सकते हैं। आपको ये देखना है कि ये एक जो स्विच बड़ा वाला है, छोटा वाला है, ऐसे, ठीक है। नहीं तो ऐसे नहीं कि बड़ा वाला 2 सॉकेट हो गया तो ये 2 module और ये 2 गिन के बोलेंगे ये तो 4 module है, ऐसा नहीं है। आपको देखना चाहिए ये कितना जगह कवर किया हुआ है। 2 module वाला सॉकेट है, 1 module वाला है, ये 5 पिन वैसे 2 module का ही होता है, ठीक है। और ये वाला जो आप जी आई बॉक्स देख रहे हैं, ये है 8 module का जी आई कंसील्ड बॉक्स। इसका साइज है नाइन बाई थ्री, ठीक है। और इस पे जो switch plate लगेगा, तो इस पे ये वाला switch plate है जो कि आप लगा सकते हैं। देखिए इसमें 3 सॉकेट है और 2 स्विच है, तो 3 और 2 कितना हुआ 5। बट ये है switch plate 8 module का। वो कैसे कि यहाँ पे सॉकेट एक जो सॉकेट जो 5 पिन का, हर एक सॉकेट ने 2 module का जगह कवर किया हुआ है। एक सॉकेट 2 module, 2 module, 2 module, और जो रेगुलेटर है 1 module और स्विच है जो वो 1 module, तो ऐसे हो गया ना 8 module. तो ऐसे आप किसी भी बॉक्स का module काउंट कर सकते हैं। जैसे कि इसमें भी आप ये देख सकते हैं, दोनों सॉकेट दो दो module का 4 module हो गया, ठीक है। और ये जो आप देख सकते हैं 3 स्विचेज, 3 module और एक रेगुलेटर। तो आप ऐसे इसका switch plate का module काउंट कर सकते हैं। यानी कि 8 module में आप मैक्सिमम 8 स्विचेज ही लगा सकते हैं, ठीक है। तो आप ये बात भी याद रखें। और हाँ, जैसे कि आप ये वाला जो जी आई बॉक्स देख रहे हैं, ये है 8 module का जी आई कंसील्ड बॉक्स, ठीक है। इसको फाइव बाई फाइव का भी बॉक्स कहा जाता है। इसमें जैसे आप 4 module वाला देखे थे ना, फाइव बाई थ्री, तो दो 4 module वाला जब एक जगह सब सटाएंगे तो इस साइज का हो जाता है। मतलब कि मैं, मैं आपको एक ट्रिक बता रहा हूँ साइज देखने का, पहचानने का। और इस पर जो switch plate लगेगा वो ये वाला है। तो इसमें आप देख सकते हैं ऊपर में एक रेगुलेटर और दो स्विच, इसने चार Module की जगह कवर किया और नीचे में भी दो स्विच और एक सॉकेट, यहाँ भी चार Module का जगह कवर किया, यानी कि हो गया ना आठ Module. वैसे नॉर्मली आठ Module में आप मैक्सिमम आठ स्विचेज लगा सकते हैं, ठीक है। और हाँ, जैसा कि आप ये स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये है बारह Module का जी आई कंसील्ड बॉक्स, ठीक है। इसे एट बाई सिक्स का भी बॉक्स कहा जाता है, ठीक है। सो आप साइज़ भी याद रखें, हर बॉक्स का साइज़ और कौन सा Module है दोनों याद रखें, क्योंकि दोनों याद करना बहुत ज़रूरी है। और इस पर जो switch plate लगेगा वो ये वाला है जो आप देख रहे हैं। वैसे नॉर्मली आप बारह Module के बॉक्स पे जो switch plate आएगा ना, उसमें मैक्सिमम आप बारह स्विचेज लगा सकते हैं, बारह, ठीक है। लेकिन 1 Module का स्विच होना चाहिए, ठीक है। और ये जो switch plate में जो दिया हुआ है, इसमें आप देख सकते हैं एक फाइव पिन सॉकेट जिसने दो Module का जगह कवर किया, और एक रेगुलेटर दो Module का, और दो स्विचेज एक एक Module का, तो ये हो गया छः। और नीचे में आप देख सकते हैं एक सॉकेट दो Module, दो स्विचेज एक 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 Module, चार हो गया ना, और एक टू पिन सॉकेट ये एक Module का है, तो पाँच और एक इंडिकेटर एक, छः, तो छः छः बारह, ऊपर छः और नीचे छः, बारह Module हो गया ना, ठीक है। तो ऐसे आप किसी भी बॉक्स का Module switch plate का देख सकते हैं कि आप कितने Module का है, ठीक है। और हाँ, जैसा कि आप ये वाला जो आप जी आई बॉक्स देख रहे हैं, ये है 18 Module का जी आई कंसील्ड बॉक्स, ठीक है। इसे कंसील्ड का मतलब ये है कि जैसे इसको दीवार के अंदर लगाया जाता है। कंसील्ड में जो सबसे सब चीज़ें बताया हूँ, कंसील्ड मतलब दीवार के अंदर फिट हुआ है, अंडरग्राउंड। सो ये 18 Module का जी आई कंसील्ड बॉक्स है और इसका साइज होता है eight by nine, eight by nine जो कि इंच में है। और इसमें आप मैक्सिमम 18 स्विचेज लगा सकते हैं, ठीक है, 18 स्विचेज। जैसे आप मॉड्यूलर यहाँ पे काउंट कर सकते हैं, जैसे ऊपर में आप देख सकते हैं, जैसे दो रेगुलेटर लगा हुआ है और दो स्विच, तो ऊपर छः Module हो गया ना, क्योंकि रेगुलेटर दो दो Module का है। और नीचे भी उसके बीच में, बीच वाला लाइन में देखिए चार स्विचेज और एक सॉकेट, तो ये छः Module, और उसके नीचे छः स्विचेज, तो ये छः Module, तो ऐसे हो गया ना अठारह Module, ठीक है। और हाँ, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक करें।